नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का ShikshaPravah में। बेटा यहाँ पर आप लोग वीडियो देख रहे हैं markingscheme Hindi सब्जेक्ट की CLASS 10th के लिए इवनिंग शिफ्ट का ये आप लोगों का पेपर है। शाम की शिफ्ट में जिन बच्चों ने पेपर दिया है उनके लिए ये markingscheme है। तीन घंटे का टाइम पीरियड आपको दिया गया था, अस्सी नंबर का पेपर था। पेपर बहुत आसान था, छोटा था, तीन घंटे में आसानी से आप लोग इसको कर सकते थे। तो खंड का के आंसर इस वक्त आपको इस आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं। करेक्ट आंसर पर आपको टिक लगाना है, क्वेश्चन पेपर अपने साथ रखना है, मिलान करना है सही उत्तर का। इसी के साथ ShikshaPravah पर आप पहली बार आए हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। इसी तरह की अपनी बाकी सब्जेक्ट की answerkey के लिए, markingscheme के लिए, model test paper, CBSE paper, CBSE updates के लिए चैनल पर बेटा आपके सभी सब्जेक्ट के जो पेपर हुए हैं उनकी markingscheme अपलोड की गई है। अगर आपने नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के answerkey वाली प्लेलिस्ट को ओपन करेंगे और अपने सब्जेक्ट जो पेपर आपने दिया है, इवनिंग में दिया है या मॉर्निंग में दिया है, उसकी answerkey markingscheme को देख लेंगे और देखेंगे कितना स्कोर आप कर रहे हैं या फिर जो क्वेश्चन आप गलत करके गए हैं उसका करेक्ट आंसर क्या है। इसी के साथ बेटा वीडियो आपको अच्छी लगती है, यूज़फुल लगती है तो वीडियो को लाइक तो बनता ही है। इसी के साथ ही साथ आपको शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ और क्लास ग्रुप में। तो अब मैं कर रही हूँ बेटा वीडियो को म्यूट, आप लोग अपने आंसर्स टैली करते जाएंगे।
बेटा खंड खा आपका स्टार्ट हो रहा है, जहाँ पर आपको लेखन के आधारित, लेखन पर आधारित प्रश्न पूछे गए थे। लेखन मतलब जिनको आपको खुद से लिखना था, जैसे कि अनुच्छेद या फिर ऐसे निबंध आप लोगों के लिए आया था। तो उसके लिए आपको बेटा भूमिका के लिए एक नंबर मिलना था, विषय वस्तु के लिए तीन, भाषा पर एक और शोध और मौलिकता मतलब आपने खुद से ही लिखा है तो उसके लिए आपको एक अंक, मौलिकता मतलब अपने विचारों को अगर आपने लिखा है। इसी तरह से पत्र लेखन के भी नंबर डिवाइड है यहाँ पर। आरंभ और अंत की जो औपचारिकताएँ हैं वो एक नंबर की थी, विषय वस्तु तीन की थी और भाषा अगर आपकी शुद्ध है तो उसके लिए भी एक नंबर आपको दिया गया है। इसी तरह से स्ववत तथा ईमेल लेखन में भी विषय वस्तु एक नंबर की, प्रस्तुति तीन अंक का, भाषा एक अंक की। रचनात्मकता, अगर आप विज्ञापन या संदेश लेखन लिख रहे हैं तो रचनात्मक के लिए एक नंबर, प्रस्तुति विषय वस्तु के लिए तीन और भाषा के लिए एक अंक। तो ये था बेटा markingscheme पूरी आपकी CLASS 10th HINDI subject की। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहने वाला है। तो मेरी वीडियो को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को ऑल पर सेट रखना है।